मैं एक बात को देख रहा हूं कि पूरे प्रदेश भर में कानून व्यवस्था बिल्कुल चरमरा गई है। एक बहुत विचित्र परिस्थिति हमारे सामने है। डीजीपी साहब छुट्टी पर हैं और चार्ज किसी को नहीं है, और छुट्टी पर भी जो मेरी जानकारी है लगभग निजी कारणों से वो एक महीने की छुट्टी पर हैं। और प्रदेश में जिस प्रकार की घटनाएं घटित हो रही हैं उसके प्रति मुझे एक चीज़ को बड़ा लग रहा है कि सरकार बिल्कुल भी गंभीरता से सारी चीज़ों को नहीं ले रही है। अभी हाल ही में चंबा में जो घटना घटित हुई है वो एक बहुत बड़ा उदाहरण है उस दृष्टि से देखा जाए। और उसके बाद कानून व्यवस्था की दूसरी बात अगर मैं कहूँ कि प्रदेश के सरकार के मंत्री भी ऐसे बयानबाजी कर रहे हैं और जिसके कारण कानून व्यवस्था और भी ज़्यादा खराब होती दिख रही है। अभी जो शिमला में इन दिनों में जो टैक्सी युनियन का जो झगड़ा चल रहा है, टैक्सी टैक्सी ऑपरेटर्स का जो झगड़ा चल रहा है, हमारा टूरिस्ट का सीज़न जो है, सीज़न इस वक्त जो है पीक पर है, और ऐसे में शिमला में इस प्रकार की राजधानी में जो एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, पूरी दुनिया और पूरे देश भर के टूरिस्ट यहाँ आते हैं, जहाँ इस प्रकार की स्थिति पैदा होना कि टैक्सी युनियन आपस में झगड़े के कारण आज सारी ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था जो है वो सारी रुकी पड़ी है, तहस नहस हुई पड़ी है। और सारे मामले को अगर हम देखें तो मैं समझता हूं कि विशुद्ध प्रशासनिक दृष्टि से एक बहुत बड़ी कमी सरकार की ओर से हैंडल करने में रही है। इसको तुरंत करना चाहिए। और मैं इस बात को लेकर के मैं इतना ज़रूर कहना चाहता हूं, दोनों पक्षों को बुला करके तुरंत मुख्यमंत्री को इंटरवीन करके समस्या का समाधान कैसे हो सकता है। हम हिमाचल के लोग बहुत प्यार और प्रेम से रहते हैं, मिलकर के रहते हैं, मिलकर के काम करते हैं, और जहां एक दूसरे को मदद करने की बात होती है वहां एक दूसरे को मदद करते हैं। ऐसी क्षेत्रवाद के आधार पर सारी बातें आज से पहले नहीं हुई है। ये वर्तमान स्थिति जो बनी है उसके कारण बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है प्रदेश की सारी व्यवस्था को, और मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री को तुरंत इसमें इंटरवीन करना चाहिए था। लेकिन आज भी मैं देख रहा हूं कि पूरी टैक्सी युनियन हड़ताल पर चले गई है।
स्कूल में जो बच्चे जाते हैं उनको छोड़ने के लाने के लिए बहुत बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़, पड़ रहा है। पूरे इतनी बड़ी संख्या में टूरिस्ट शिमला आए हैं, लेकिन टैक्सी उपलब्ध ना होने के कारण बहुत बड़ी कठिनाई का सामना उनको करना पड़ रहा है। और किसी व्यक्ति को किसी काम से भी, अर्जेंट काम से भी जाना तो टैक्सी अवेलेबल नहीं है, क्योंकि जो टैक्सी युनियन का, टैक्सी ऑपरेटर का जो झगड़ा है वो इस कदर है कि सारी टैक्सी आज बंद कर दी गई है। तो ऐसी स्थिति Himachal Pradesh में आने से बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है और हिमाचल की छवि इसमें खराब हो रही है। और कानून व्यवस्था की अगर मैं दृष्टि इस, इस दृष्टि से मैं अगर देखूं, छः महीने के इस कार्यकाल में लगभग 40 तो मर्डर के केसेस है, केसेस हो गए। आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। और हमारे पास अगर आंकड़ों की अगर हम बात करें तो मैं आंकड़ों का जिक्र इसमें करूं तो 40 के करीब तो मर्डर के केस हैं, रेप के केस 150 के लगभग पहुंच गए छः महीने के अंदर, और अपहरण के केस जो मिसिंग लोग हैं तो वो 183 के लगभग वो आंकड़ा पहुंच गया है। ये तमाम सारी चीज़ें बहुत चिंता की हैं। और देवभूमि Himachal Pradesh में मुझे ये कहते हुए कोई संकोच नहीं है कि कानून व्यवस्था हमेशा अच्छी रही है और अच्छी व्यवस्था के अंतर्गत जो है वो सब लोग हिमाचल आकर के अपना आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। लेकिन जिस प्रकार की घटनाएं घटित हो रही हैं उससे बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। सरकार कानून व्यवस्था को मेंटेन करने में पूरी तरह से असफल हुई है। और जिस तरह से ये टैक्सी ऑपरेटर का झगड़ा हुआ, ये तो बहुत ही दुखदाई है, बहुत पीड़ा देने वाला है। पूरे Himachal Pradesh को कई हिस्सों में बांटने की दिशा में ये जो प्रयत्न प्रयास हो रहे हैं, मुझे लगता है कि तुरंत संज्ञान लेकर के इस पर कार्रवाई करनी चाहिए। और प्रशासनिक दृष्टि से सरकार की जो असफलता लोगों के सामने जिस प्रकार से आ रही है, ये सचमुच में चिंता का विषय है।